Okay fine. तो अभी हमें क्या करना था, देखो हमारा क्वेश्चन क्या था, write an algorithm to find simple interest on a bank deposit. तो आप सभी लोगों को पता है सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, पी आर टी बाई हंड्रेड। अब आप एक चीज समझिए, क्योंकि आपको सिंपल इंटरेस्ट निकालना है तो आपको तीन वेरिएबल की जरूरत पड़ेगी, पहला पी, दूसरा आर और तीसरा टी। आप इन तीनों वेरिएबल को, अ, ले लीजिए, साथ ही साथ इन तीनों वेरिएबल में वैल्यू भी डाल दीजिए, मतलब आप इन तीनों वेरिएबल को क्या कराएँगे, इनिशियलाइज कराएँगे। तो take three variables P comma R comma T, initialize the values of P R T. Now what the step number four will be, step number four की अब हमको पी आर टी का वैल्यू तो मिल गया है, अब अभी हमें क्या करना होगा, अभी हमको फॉर्मूला अप्लाई करना होगा। So when you are going to apply the formula, तो अभी मान लीजिए हम लोगों ने एक वेरिएबल ले लिया किस नाम का, एस आई, और हम लोग यहाँ पे इंप्लीमेंटेशन करेंगे P into R into T divided by hundred, ठीक है। अब एक चीज समझिए, क्योंकि आपने रिजल्ट अपना स्टोर किया है एस आई में, तो आपको एस आई नाम का वेरिएबल भी लेना पड़ेगा। तो टेक थ्री वेरिएबल्स की जगह अभी हमें करना पड़ेगा यहाँ पे take four variables P comma R comma T and S I, okay. तो और इनिशियलाइज किसको करेंगे, केवल पी आर और टी को ही इनिशियलाइज करेंगे। स्टेप नंबर फाइव की तरफ अगर हम लोग आगे बढ़ेंगे तो what is step number five. अभी आपके पास जो आंसर स्टोर है वो क्योंकि एस आई नाम के वेरिएबल में स्टोर है, तो display the value of S I, okay. अभी आपको क्या करना है, एस आई का वैल्यू डिस्प्ले कराना है। Now what the step number six will be, step number six में हमें क्या करना होगा, स्टॉप करना होगा। क्लियर है? सो होपफुली ये तीन क्वेश्चन से आपको ये समझ में आ गया होगा कि एल्गोरिदम एक्चुअल में लिखते कैसे हैं। लेकिन अभी यहाँ पर एक थोड़ा सा, आ, सिचुएशन आती है, वो सिचुएशन ऐसे होती है कि मान लो एक टॉपिक और आता है जिसका नाम है कंडीशनल स्टेटमेंट। कौन सा टॉपिक है, इस टॉपिक का नाम है कंडीशनल स्टेटमेंट। कंडीशनल स्टेटमेंट का मतलब क्या होता है, when we have a condition, when we have a condition to check that what या which case will be executed. समझिएगा बात को। कंडीशनल स्टेट का मतलब एक ऐसी कंडीशन जहाँ पर हमारे पास कंडीशन हो ये चेक करने के लिए कि कौन सा केस हमको एग्जीक्यूट कराना है। फॉर एग्जांपल हमने ये बोला कि अगर किसी बंदे की जो एज है वो अठारह से बड़ी होगी तो हम वहाँ पे बोलेंगे he is eligible for voting, he is eligible for voting. Clear है? मैंने बोला कि अगर किसी पर्सन की जो एज है वो लेस देन एटीन होती है तो वहाँ पर हम बोलेंगे he is not eligible for voting. तो अब एक चीज समझिएगा, अब एक चीज समझिएगा कि आपको क्या करना है, अलग-अलग सिचुएशन पर अलग-अलग आउटपुट देना है। जैसे फॉर एग्जांपल हमने बोला कि अगर किसी बच्चे के जो मार्क्स हैं वो ग्रेटर देन थर्टी होंगे तो वहाँ पर लिख देंगे पास, और अगर मैंने बोला किसी बच्चे के जो मार्क्स है वो लेस देन थर्टी थ्री हो जाएँगे तो वहाँ पर हम बोल देंगे फेल। तो इसी को बोलते हैं कंडीशनल स्टेटमेंट, मतलब कंडीशंस के अलग-अलग तरीके से होने पर अलग-अलग तरीके का आउटपुट आना, यही कंडीशनल स्टेटमेंट कहलाता है। क्लियर है सभी को? होपफुली क्लियर होगा। मान लीजिए अभी क्या होता है, ये जो ट्रू कंडीशन होती है, ये जो ट्रू कंडीशन होती है इसको इफ के द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है। True condition is always represented by, किससे रिप्रेजेंट करते हैं, इफ से। Okay, and false condition, false condition is always represented by एल्स। फॉल्स कंडीशन किससे रिप्रेजेंट करेंगे? एल्स से। तो आपके पास दो चीजें होती हैं, पहला होता है इफ और दूसरा होता है एल्स। अब आप इस इफ और एल्स को कैसे इंडिकेट कराओगे? देखो आपको पता होगा कंप्यूटर के अंदर जो भी काम होता है वो सारा का सारा काम जीरो और वन के फॉर्मेट में होता है। तो वन को बोलते हैं ट्रू और जीरो को बोलते हैं फॉल्स, ठीक है। अब एक चीज समझिएगा, अगर हम ट्रू कंडीशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं दैट मीन्स कि हमको इफ यूज करना है, और अगर हम फॉल्स कंडीशन को यूज कर रहे हैं दैट मीन्स कि हमको वहां पे एल्स लगाना है, ठीक है। अब एक चीज समझिए, ट्रू कंडीशन के लिए हमेशा आपको सिचुएशन बतानी पड़ती है, लेकिन फॉल्स कंडीशन के लिए कभी आपको सिचुएशन नहीं बतानी पड़ती है। जैसे किसी ने बोला कि अगर तुम तैंतीस नंबर के ऊपर लेकर के आओगे, ठीक है, एक वो आप लोगों ने रील सुनी होगी जिसमें था, जिसमें एक रील में बोला गया था, एक पिताजी अपने बेटे से बोलते हैं कि अगर तुम्हारे तुम पास ना हुए तो तुम घर पे आना और मेरा नाम लेकर के मुझे बताना, बुलाना। अब वो आ करके सीधा बुलाने लगता है, तो कहते कैसा आया रिजल्ट, कहता पिताजी आप समझ गए होंगे हम आपका नाम लेके बुला रहे हैं। याद है कि नहीं याद है? ये रील आई थी। तो कुल मिलाकर के इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर एक सिचुएशन ये रेज हुई कि इससे ऑटोमेटिक ये जज हो गया कि तुम पास नहीं हुए। तो एक चीज हमेशा याद रखना कि जब भी आप कभी इफ का यूज करेंगे, जब भी आप कभी इफ का यूज करेंगे तो आपको हमेशा अपनी जो कंडीशन होगी उसको मेंशन करना पड़ेगा, कंडीशन को मेंशन करना पड़ेगा, ओके। और अगर आप कभी भी फॉल्स कंडीशन लगाते हैं तो आपको कंडीशन मेंशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मेंशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। होपफुली क्लियर होगा। अब एक चीज समझो, एक क्वेश्चन करते हैं तो क्वेश्चन के द्वारा चीजों को आप बहुत ज्यादा आसानी से समझ पाएंगे। फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन नंबर फोर, अभी हमने यहाँ पे लिखा write an algorithm, write an algorithm to check that whether a person is eligible to vote और नॉट, ओके। तो स्टेप नंबर वन क्या हो जाएगा, स्टेप नंबर वन आपका हो जाएगा स्टार्ट। स्टेप नंबर टू, क्योंकि आपको पहले बच्चे से उसकी एज पूछनी पड़ेगी, तो आपने लिखा take a variable, take a variable, किस नाम का वेरिएबल ले लिया, एज नाम का, क्लियर है। स्टेप नंबर थ्री, अब आप इसको क्या करेंगे, वैल्यू प्रोवाइड कराएंगे, यानी आप इसको क्या करोगे, इनिशियलाइज करोगे। तो initialize the value of variable, किस वेरिएबल को वैल्यू इनिशियलाइज कर रहे हैं, एज नाम के वेरिएबल को, ठीक है। अब एक चीज समझिए, स्टेप नंबर फोर क्या बनेगा, स्टेप नंबर फोर आपका बनेगा चेक द कंडीशन। हम यहाँ पे क्या लिख रहे हैं, चेक द कंडीशन। अब देखो कंडीशन क्या बनेगी, यहाँ पे आप लिखिएगा इफ और यहाँ पर अपनी कंडीशन दीजिएगा, if age is greater than equals to eighteen, age is greater than equals to eighteen, तो मेरा ये पर्टिकुलर जो ब्लॉक है वो एग्जीक्यूट होगा, और अगर ऐसा नहीं हुआ एल्स के अंदर तो फिर ये वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। मतलब आपने बच्चे से उसकी एज मांगी, सबसे पहले इफ के अंदर वो एज चेक होने कर के लिए आएगी कि वो जो एज है वो अट्ठारह से ज्यादा है भी या नहीं है। अगर अट्ठारह से ज्यादा होगी या अट्ठारह होगी तो ये वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो ऑटोमेटिक आपके बिना बोले कंपाइलर ये वाला ब्लॉक क्या करेगा, एग्जीक्यूट करा देगा। मैं कह रहा हूं अगर बच्चे की age greater than equals to eighteen है तो वहां पर हम डिस्प्ले कराएंगे। क्या डिस्प्ले कराएंगे? You are eligible to vote. हम क्या डिस्प्ले करा रहे हैं वहां पे? You are eligible to vote. Okay, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो आपको यहाँ पे मेंशन करना है you are not eligible to vote. Okay, अब देखो या तो ये इफ वाला पार्ट एग्जीक्यूट हो जाएगा या तो ये एल्स वाला पार्ट एग्जीक्यूट हो जाएगा। अगर देखा जाए तो हमारे और आपके पास एक ब्लॉक है जिस ब्लॉक का सॉरी जिस ब्लॉक का नाम है एज। ओके, तो ये जो एज है, मान लीजिए बच्चे ने जो एज डाली, कितनी डाली, ट्वेंटी, तो ऑटोमेटिक कंपाइलर जब चेक करने आएगा तो if age is greater than equal to eighteen तो ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट होना है। बताओ बात सही है कि नहीं है? बिल्कुल सही है। तो यानी क्या आंसर आएगा? You are eligible to vote. Compiler क्या बताएगा यूजर को कि तुम वोटिंग के लिए एलिजिबल हो। मान लो यहाँ पर जो एज डाली गई थी वो डाली गई होती कितनी, सेवनटीन, तो सेवनटीन डाला गया होता तो यहाँ पे चेक होता, age is greater than equal to eighteen होगा तो ये चलेगा। तो age is greater than equal to eighteen तो है ही नहीं ना, तो इफ तो चलने का कोई सवाल ही नहीं होता, ऑटोमेटिक क्या चल जाएगा, एल्स चल जाएगा। मतलब एल्स क्या होता है, बिना बुलाए मेहमान होता है, ये ऑटोमेटिक चल जाता है। कब? जब इफ नहीं चलता है। क्लियर है सबको? ओके, नाउ अभी आगे बढ़ते हैं। फाइन, तो या तो मेरा आंसर इसके द्वारा आ जाएगा या तो मेरा आंसर इसके द्वारा आ जाएगा, मतलब आंसर कुछ ना कुछ तो जरूर आएगा। स्टेप नंबर फाइव क्या हो जाएगा? स्टॉप। क्यों? क्योंकि आंसर तो हम दिखा चुके हैं ना, या तो इस फॉर्मेट में या तो फिर इस फॉर्मेट में। तो आप लोगों को अभी ये भी समझ में आ गया होगा कि डायरेक्ट बिना इफ एल्स के एल्गोरिथम कैसे लिखते हैं, ठीक है। साथ ही साथ आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि अगर इफ एल्स लगाने की जरूरत पड़े तो कैसे लगा सकते हैं। अब आप लोग का कहना होगा कि सर एक क्वेश्चन और कराइए ताकि थोड़ा क्लियरिटी और आ जाए। तो अभी हम एक क्वेश्चन और करेंगे, write an algorithm, write an algorithm to check that whether a student is passed और फेल्ड। आपने क्या बोला कि सर ये चेक करके बताइए कि वो जो बच्चा है वो पास हुआ है या फेल हुआ है। तो हम पहले यहाँ पे करेंगे step number one. What is step number one? सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, स्टार्ट करना पड़ेगा। स्टेप नंबर टू, अब आपको क्या करना पड़ेगा, टेक अ वेरिएबल। किस नाम का वेरिएबल लेंगे आप लोग, मार्क्स। स्टेप नंबर थ्री, Initialize the value of marks variable, ठीक है। स्टेप नंबर फोर, अब आपको क्या लगाना है, अप्लाई द कंडीशन। हमने यहाँ पे क्या लिख दिया, अप्लाई द कंडीशन। कोई भी मैसेज दे सकते हो, जैसे पिछले में हमने क्या दिया था मैसेज, चेक द कंडीशन, या फिर यहाँ लिख दिया अप्लाई द कंडीशन, बात एक ही है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम लिखते हैं इफ, क्या चेक करना होगा, मार्क्स अगर जो है वो greater than equal to thirty three है, सही ना, तो ये वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट हो जाएगा, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो ये वाला जो ब्लॉक है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। क्लियर है? तो अभी इसके अंदर कंडीशन डालते हैं, क्या कंडीशन रहेगी, डिस्प्ले कराना है हमें, और यहाँ पे लिखा स्टूडेंट पास्ड द एग्जाम, ठीक है, और यहाँ पे हम लिखेंगे student didn't pass the exam. Okay, now what will the step number five, that is hopefully you all get the clarity right now. अभी आप लोग एक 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 यहाँ पे सिचुएशन और समझो। मान लीजिए अभी हम एक क्वेश्चन और करना चाह रहे हैं, write an algorithm, write an algorithm to check the total marks and percentage of the student. मेरा क्वेश्चन क्या है, हमें बच्चे के टोटल मार्क्स निकालने हैं, टोटल मार्क्स वो भी तीन सब्जेक्ट के, total marks of three subjects. So question ये है कि write an algorithm to check the total marks of three subjects and percentage of the student. तो अभी एक काम करते हैं, सबसे पहले स्टेप नंबर वन लिखते हैं। स्टेप नंबर वन हो जाएगा स्टार्ट। स्टेप नंबर टू की अगर बात करी जाए तो स्टेप नंबर टू हो जाएगा कि अब आपको तीन वेरिएबल लेने पड़ेंगे। Take three variables, how many variables I want, take three variables. कौन कौन से ले लेते हैं, एम वन, एम टू और एम थ्री, मतलब मार्क्स वन, मार्क्स टू और मार्क्स थ्री। तीन सब्जेक्ट, पहले सब्जेक्ट के मार्क्स को एम वन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, दूसरे सब्जेक्ट के मार्क्स को एम टू से और तीसरे सब्जेक्ट के मार्क्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं एम थ्री से। अब एक चीज समझिएगा, इन तीनों को ही आपको क्या करना पड़ेगा, initialize the variables M one, M two, M three, कोई दिक्कत नहीं। अब स्टेप नंबर फोर समझिए क्या होगा। अब होता क्या है, आप सबसे पहले इनका टोटल निकाल लीजिए। तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा, apply the formula, apply the formula. Okay बच्चों, ठीक है। अभी एक चीज समझना, फॉर्मूला क्या लगाया मैंने, लिखा total equals to M one plus M two plus M three, कोई दिक्कत। अब परसेंटेज, अच्छा एक बात बताओ, टोटल नाम का वेरिएबल ले लेना चाहिए था, हाँ या ना, यस और नो गाइस? ओके। अब एक चीज समझिए, टोटल अगर पता चल गया तो परसेंटेज कैसे निकालते हैं, sum of all the number divided by total number. तो परसेंटेज निकालने के लिए क्या करोगे, M one plus M two plus M three divided by three, यही तो करोगे ना। परसेंटेज निकालने के लिए क्या करोगे, M one plus M two plus M three divided by three. मैं कह रहा हूँ M one plus M two plus M three का जो रिजल्ट है वो मैं ऑलरेडी टोटल में स्टोर कर चुका हूँ, तो क्या जरूरत है अलग से उसको लिखने की, हम यहाँ पे लिख सकते हैं टोटल बाय थ्री। कोई दिक्कत है, हाँ या ना? नहीं ना। अब स्टेप नंबर फाइव समझो, स्टेप नंबर फाइव क्या हो जाएगा अभी हमारे पास? अच्छा, तो हमें यहाँ पे परसेंटेज नाम का वेरिएबल भी ले लेना चाहिए था। स्टेप नंबर फाइव क्या हो जाएगा? Display the value of total and percentage. कोई दिक्कत? अब step number six, that will be stop. So hopefully you all got the clarity right now that how to write the algorithm by using these basic concepts. Okay, तो अभी आज की क्लास में आप लोगों को क्या बताया गया? एल्गोरिदम लिखना बताया गया है। अभी इसके कुछ और भी एडवांस क्वेश्चन हम कराने जा रहे हैं। ये सेशन हमारा खत्म हो रहा है, अब आगे की बातें नेक्स्ट सेशन में। न्यू मीटिंग आईडी और पासवर्ड हम दोबारा व्हाट्सएप ग्रुप पे भेज रहे हैं, उसके साथ फटाफट से ज्वाइन करो। आप लोगों को क्लास के बाद एक हम एल्गोरिदम की शीट भी देंगे, वो शीट मेरे ऐप पे ऑलरेडी अपलोड है, ऐप डाउनलोड कर लो सब लोग प्ले स्टोर से, ठीक है। तो क्वेश्चंस की शीट वहीं मिल जाएगी। ओके अंजलि, गलत बात।